सो हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Expert Baba यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं voice access एप्लीकेशन के बारे में कि इस एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज कर सकते हो। आप बिना फ़ोन को टच किए हुए आप किसी भी एप्लीकेशन को या अपने फ़ोन को कैसे कंट्रोल कर सकते हो, वो भी अपने वॉइस से। एंड गाइस देखो, गूगल एल कंपनी ने इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। और गाइस मैं आप सभी को बताऊँगा इस एप्लीकेशन में आप एक्सेस देने के बाद अपने वॉइस से अपने फ़ोन को कैसे कंट्रोल कर सकते हो। ओके, तो सारी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप देने वाला हूं। तो गाइस देखो, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना और वीडियो को पूरा एंड तक देखना। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पहली बार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर देना ताकि आने वाली हमारी हर वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी को मिल पाए। और गाइस जैसे कि आप सभी यहाँ देख सकते हो, मैंने प्ले स्टोर पर ऑलरेडी इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर रखा है। अगर आपको इंस्टॉल करना है तो प्ले स्टोर में जाना एंड सर्च पे क्लिक करना, उसके बाद voice access app सर्च कर लेना, सबसे फर्स्ट नंबर पे आ जाएगा। एंड गाइस इंस्टॉल कर लेना। जैसे इंस्टॉल कर लेते हो यहाँ ओपन का ऑप्शन दिया जाएगा, तो सिंपल से ओपन वाले ऑप्शन पे जैसे क्लिक करते हो, एप्लीकेशन को ओपन करते हो तो यहाँ आपको एक्सेस पूछा जाएगा, जो कि यहाँ आपको ओके करना है, ओके एनेबल करना है। तो यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है एंड आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब गाइस आपको करना क्या है, यहाँ voice access ऑफ है तो इसे ऑन करना है। यहाँ आपको क्लिक करना है कंट्रोल डिवाइस विथ वॉइस पे, इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ voice access आपको दे देना है। इस पर जैसे ही दे देते हो, इस पर क्लिक करते हो, उसके बाद यहाँ ओके का ऑप्शन आ जाता है। सिंपल सा ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ओके वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करते हो यहाँ आपको कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद गाइस देखो यहाँ आपको थोड़ा स्क्रॉल करना है और यहाँ जो भी टर्म एंड कंडीशन यहाँ आपको टिक कर देना है। उसके बाद गाइस देखो यहाँ आपको कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाएगा, तो यहाँ आपको कंटिन्यू कंटिन्यू करते जाना है और अलाउ वगैरह का ऑप्शन आएगा तो अलाउ कर देना है। अलाउ वगैरह करोगे तभी यहाँ आपका मतलब जो भी फ़ोन है एक्सेस हो पाएगा। ओके, तभी ये एप्लीकेशन वर्क कर पाएगा आपके फ़ोन में। तो यहाँ आपको अलाउ वगैरह कर देना है, कंटिन्यू वगैरह कर देना है। जैसे ही कंटिन्यू वगैरह कर देते हो, फिनिश पे आप क्लिक कर देते हो। उसके बाद देखो यहाँ आपका पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ देखो voice access ओके पे फिर से क्लिक कर देना। ओके, तो यहाँ से ऑफ ऑन भी आप कर सकते हो। कैसे करना सारी चीज़ें मैं आप सभी को बताता हूँ। यहाँ ऑन कर देना, उसके बाद फिर से यहाँ आप वही स्टेप आप यहाँ से ओके पे क्लिक कर देना। बस यहाँ आपका voice access यहाँ से आप चेक कर सकते हो ऑन हुआ या नहीं। तो यहाँ आप देख सकते हो okay, tap to start, start हो चुका है। अब गाइस देखो यहाँ आपको करना क्या है, मैं आप सभी को सारी डिटेल में बताता हूँ। ओके, तो गाइस देखो यहाँ आपको एक सिंबल दिख रहा है, जैसे कि आप सभी यहाँ देख सकते हो। अगर आपको ऑन करना है तो सिंपल सा इस पे आपको टैप कर, टैप कर देना। ओके, अब देखो voice access आपका ऑन हो गया एंड यहाँ आप कोई भी एप्लीकेशन को सर्च कर सकते हो। कैसे करना मैं आप सभी को बताऊंगा, लेकिन गाइस देखो यहाँ मैं चलिए मैं यहाँ आप दिखा देता हूँ। यहाँ आप देख सकते हो यहाँ को प्ले स्टोर नहीं है अभी। यहाँ देखो मतलब कि आप लोग ऐसा मत बोलना कि टैप करके आप लोगों ने इस एप्लीकेशन को यूज ओपन किया या कुछ भी किया। देखो यहाँ प्ले स्टोर नहीं है। ओके, मैं आप सभी को यहाँ बोल के दिखाऊंगा प्ले स्टोर और प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा। ओके, प्ले स्टोर। तो गाइज जैसे कि आप सभी यहाँ देख सकते हो प्ले स्टोर ओपन हो चुका है। एंड गाइज ये जो एक्सेस है काफ़ी मतलब वर्क कर रहा है, जो कि यहाँ आप देख सकते हो voice access app काफ़ी वर्क कर रहा है। अब गाइज देखो ओके, तो गाइज देखो इस तरह आप इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हो। एंड गाइज देखो मैं इसे मतलब स्टॉप कर देता हूँ, तो यहाँ ऊपर से स्क्रॉल करना और यहाँ टैप टू पुश और यहाँ स्टार्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इस पर आपको टैप कर देना। ओके, फिर से ये सिंबल बन जाएगा, ऑन करना रहेगा तो यहाँ से आप ऑन कर सकते हो। अब गाइज देखो मैं अदर एप्लीकेशन को ओपन करके आप सभी के सामने दिखा देता हूँ। ओके, तो गाइज जैसे कि पेटीएम, और मैं इस पेटीएम को ओपन करूँगा। ओके, तो मैं यहाँ से इस सिंबल पर क्लिक करता हूँ एंड पेटीएम। तो गाइज देखो जैसे कि आप सभी यहाँ देख सकते हो पेटीएम मेरा ऑन हो गया है। तो इस तरह आप इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हो, मतलब अपने वॉइस से अपने फ़ोन को कंट्रोल कर सकते हो। ओके, तो यहाँ से स्क्रॉल करना और यहाँ से आप टैप टू पुश और टैप टू स्टार्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ से आप स्टॉप कर सकते हो और चालू ऑन ऑफ कर सकते हो। तो इस तरीके से आप इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हो। आशा करता हूँ आप सभी को वीडियो काफ़ी अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करना, चैनल पहली बार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर देना। सो चलिए अगली वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।